हेलो एवरीवन, welcome back. कैसे हो आप सब? मैं हूँ वंदना और स्वागत करती हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल Bandna Bhardwaj पे। भाई सर्दियों का मौसम है और सर्दियों के मौसम में अगर आप अपनी स्किन की अच्छे से केयर नहीं करते हो तो आपकी स्किन रूखी सूखी बेजान दाग धब्बे पता नहीं मतलब क्या क्या प्रॉब्लम्स आपको देखनी पड़ती हैं। तो इसलिए सबसे बेहतर तरीका होता है कि अपनी स्किन की जो है ना अच्छे से केयर करते रहिए। स्किन की केयर करने की बात बताऊँ ना तो अगर आप पूरा दिन चाहे से मेकअप कीजिए कुछ भी कीजिए, लेकिन रात के टाइम पे अच्छी तरह से अपनी स्किन को मॉइस्चराइज कीजिए। अगर आपने कोई मेकअप किया है तो अपना फेस मतलब अच्छे से क्लीन कीजिए। हाँ सर्दियों का मौसम है इसलिए थोड़ा सा टिपिकल हो जाता है कि हाँ अपना फेस वॉश करना ये वो सो चीजें करना, लेकिन अगर आप केयर नहीं करोगे तो फिर सारी समस्याओं का सामना करना पड़ेगा ही। इसलिए मैं यही सजेस्ट करूँगी कि रात को जब आप सोते हो ना तो उससे पहले अपनी स्किन को अच्छे से साफ कीजिए, अच्छे से उस पर मॉइस्चराइजर और कोई ना कोई रेमेडी मतलब जरूर अप्लाई कीजिए। तो आज एक ऐसी बहुत बेहतरीन रेमेडी मैं आपके साथ शेयर करूँगी जिसको बनाने में मतलब आपको बहुत सारी चीजें भी इकट्ठा नहीं करनी पड़ेंगी और बहुत मेहनत भी नहीं लगेगी। और साथ ही मतलब जो लेप वेप लगते हैं ना, फिर आप सोचते हो कि भाई हाँ अभी कपड़े खराब हो रहे हैं या फिर इरिटेशन होती है, तो वो सारा चक्कर भी नहीं होगा। बहुत ही मतलब आप इजीली अपनी फिंगर की हेल्प से लगा पाओगे। तो चलिए बहुत ज्यादा बातें ना करते हुए देख लेते हैं कि क्या है वही रेमेडी और कैसे आपको अप्लाई करनी है, वो सारी चीजें हम देखेंगे। तो चलिए पहले देख लेते हैं कैसे बनानी है हमने ये रेमेडी।
रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले मैं ले रही हूँ ये बाउल। इसके बाद जो हमें इसमें ऐड करना है वो है ग्लिसरीन। ग्लिसरीन थोड़ा थिक होती है इसलिए बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में हमें नहीं लेनी है। आपको लगभग आधी चम्मच के करीब यहाँ पे, आधी चम्मच से भी थोड़ा कम ही ग्लिसरीन लेनी है। कोई से भी ब्रांड की आप ग्लिसरीन ले सकते हो, मेडिकल स्टोर में बहुत ही ईजिली मिल जाती है। इसके बाद ये मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच गुलाब जल। गुलाब जल ऐड करने के बाद ये विटामिन ई का कैप्सूल है जो कि 400 सौ का है। और अब इसे पिंच करके हम इसके अंदर जो भी ऑयल रहता है वो भी यहाँ पे निकाल लेंगे। इसके बाद जो नेक्स्ट चीज़ हमें इसमें ऐड करनी है वो है लेमन। अगर आपके पास लेमन नहीं है तो आप ऑरेंज का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर अगर आपको लेमन सूट नहीं कर रहा है तब भी आप यहाँ पे ऑरेंज का इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन विटामिन सी आपको ज़रूर इसमें ऐड करनी है। लेमन में काफ़ी हाई क्वांटिटी में विटामिन सी होता है, साथ ही ऑरेंज में भी विटामिन सी होता है। तो दो जो भी चीज़ आपको सूट कर रही है वो आपको यहाँ पे लेनी है। तो मैंने यहाँ पे ऑरेंज का इस्तेमाल किया है और ऑरेंज का लगभग एक चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे रस ले लिया है।
अब चीज़ों को हम कर लेंगे अच्छी तरह से मिक्स। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली रहती है तो आप यहाँ पे बस यहीं तक मतलब ये आपकी रेमेडी बन के कंप्लीट हो जाती है। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तब आपको इसमें एक और ज़रूरी चीज़ ऐड करनी है। मैं सजेस्ट करूँगी कि अगर आपकी स्किन ऑयली है भी तब भी आप ये मलाई इसमें ज़रूर ऐड कीजिए। तो यहाँ पर मैंने ली है आधा चम्मच मलाई और ये फ्रेश मलाई है। जो भी आप दूध बॉईल करते हो तो मलाई को थोड़ा सा साइड में हटा करके वहाँ से आप ले लीजिए। तो आधा चम्मच के करीब मैंने मलाई इसमें इस्तेमाल की है। इसे मैं कर लूँगी अच्छी तरह से मिक्स। मिक्स करने के बाद पैक हमारा बन के रेडी हो जाता है। तो जिस भी तरह की आपकी स्किन टाइप है उसके अकॉर्डिंग आप इस पैक को बना सकते हो।
तो ये रही वही हमारी remedy dry skin oily skin दोनों के लिए मैंने आपको बता दी है। मलाई का अगर आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हो, लेकिन स्किप मत कीजिएगा। अगर आपकी स्किन ऑयली है भी, तब भी आप मलाई का इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि मलाई के अंदर बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ होती हैं। जो कि हमारी स्किन को डीपली निखारने का काम करती हैं, मॉइस्चराइज रखती हैं, हीलिंग की प्रॉपर्टीज़ होती है। तो मतलब कुल मिलाकर के आप सारी पाँच ही चीज़ें तो हमने यहाँ पे इस्तेमाल की हैं। हाँ विटामिन ई का कैप्सूल अगर आपके पास नहीं है तो आप उस केस में उसे स्किप भी कर सकते हो। वहाँ पे आप मतलब नारियल तेल का इस्तेमाल कर सकते हो या फिर बादाम तेल का इस्तेमाल कर सकते हो। और अगर नहीं भी करना है तो भी चलेगा, लेकिन चार चीज़ों को आप ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा। ऑरेंज से हमारी स्किन को कोई भी नुकसान नहीं होता। विटामिन सी इसमें हाई क्वांटिटी में होने की वजह से हमारी स्किन को ये हाइड्रेट रखता है, नरिश करता है। तो विटामिन सी मतलब स्किन के लिए आपके लिए बहुत ज़रूरी होती है। जैसे मतलब बोलते हैं ना कि अगर आपको अपना इम्यून सिस्टम अच्छे से स्ट्रांग बनाए रखना है तो विटामिन सी अच्छी क्वांटिटी में आपको लेनी ही पड़ेगी। तो वैसे ही हमारी स्किन को भी अगर आपको हेल्दी बनाए रखना है, हाइड्रेट रखना है तो आपको विटामिन सी यूज़ करनी ही पड़ेगी। तो आप एक क्वेश्चन पूछते हो ना हर बार कि भाई नींबू सूट नहीं करता है तो अब क्या करें, तो उसका ये जवाब है कि भाई नींबू अगर सूट नहीं करता है तो आप ऑरेंज इस्तेमाल कीजिए, लेकिन विटामिन सी आपको यूज़ ज़रूर करनी है। आप जैसे भी मतलब सुटेबल होता है आपकी स्किन टाइप के अकॉर्डिंग, लेकिन कीजिएगा ज़रूर। तो ऑरेंज जो है ना मेरी स्किन को बहुत सूट करता है। पिछले साल भी मैंने आपको बताया था कि किचन गार्डन में जितने भी छोटे छोटे से ऑरेंज होते हैं ना, तो उनको मैं साइड रखती हूँ, मतलब कि किसी को टच नहीं करने देती थी कि हाँ ये मेरी स्किन के लिए मतलब अच्छे हैं। और बाकी अगर आपके पास नहीं है, क्योंकि मेरे पास तो फ्रेश है, मैं झट से ले आती हूँ, तो आप मार्केट वाले भी यूज कर सकते हो। देखिए एक लगभग एक फाड़ी में काफी रस होता है तो आपका काम चल जाएगा, खा भी लीजिए, मतलब आपका इम्यून सिस्टम भी बढ़ेगा। चलिए बहुत बोल ली। और अभी ये देखिए हमारी रेमेडी तैयार है। और अप्लाई करने का तरीका बहुत ही सिंपल है कि आप अपने फेस को क्लीन कर लीजिए। अगर आपका मेकअप है तब भी, अगर नहीं है तब भी, मतलब आप कॉटन से मतलब और कुछ भी नहीं करना है तो गुलाब जल की हेल्प से ही आप अपने फेस को जरूर क्लीन कीजिए एवरी नाइट सोने से पहले, मतलब आपको ये काम जरूर करना है। और उसके बाद हमने देखिए मैं अपनी फिंगर का ही इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपने फिंगर का इस्तेमाल नहीं करना है तो आप यहाँ पे कॉटन का भी इस्तेमाल कर सकते हो और लीजिए और इस तरीके से ये देखिए, जैसे ही आप इस तरह से इसको थोड़ा सा अपने फिंगर की हेल्प से मतलब रब करोगे तो ये एकदम से आपकी स्किन में, ये देखिए मतलब नहीं पता चलेगा। और ये देखिए, कितने अच्छी तरह से आपकी स्किन जो है ना मॉइस्चराइज होएगी। और ये आपकी स्किन के अगर दाग धब्बे हैं तो उनको भी लाइटन करने का काम करती है। अगर पॉसिबल होता है आपसे तो आप इस तरीके से अप्लाई करके सर्कुलर मोशन में थोड़ी सी देर के लिए मसाज ज़रूर कीजिए, क्योंकि मसाज जो है हमारी स्किन के लिए और भी ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। अगर आपकी स्किन जो है रिंकल्स की समस्या आपको होने लगी है तो वो चीज़ भी मतलब इससे मसाज करने से शॉर्ट आउट हो जाती है। तो मसाज आप ज़रूर कीजिएगा अच्छी तरह से। और जब तक कि आपकी जो भी रेमेडी है अच्छी तरह से आपकी स्किन में अब्जॉर्ब नहीं हो जाती है, तब तक आप इसे मसाज कीजिए और फिर छोड़ दीजिए। अगर आपको यहाँ पर इरिटेशन हो रही है मतलब अच्छा नहीं फील हो रहा है कि भाई अभी मुझे ये लगानी नहीं है मतलब रात को मैं कैसे सोऊँगी अनकंफर्टेबल अगर महसूस हो रहा है तो आप लगभग आधा घंटा तक इसे लगा रहने दीजिए और अपने चेहरे को आप गुनगुने पानी से साफ़ कर सकते हैं। और मैं तो क्या करती हूँ कि पूरी रात भर इसे लगा रहने देती हूँ, क्योंकि देखिए कोई भी चीज़ जब आपके स्किन पे पूरी रात भर काम करेगी तो आप खुद ही समझ सकते हो कि आपको दो गुना फ़ायदा देखने को मिलेगा। तो नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हमने यहाँ पे यूज़ किए हैं जिनका कि कोई भी आपके स्किन में मतलब नुकसान कोई नहीं होता। तो आप अपने हाथों पैरों पे भी इसे लगा सकते हो और इसी तरह से लगा रहने दीजिए। फिर सुबह मॉर्निंग में अपने चेहरे को ठंडे पानी से या फिर गुनगुने पानी से जैसे भी आपको सुटेबल लग रहा है उस तरीके से आप साफ़ कर सकते हो। तो आई होप मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, नॉलेजेबल लगा होगा। अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब का बटन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। साथ ही Bandna Bhardwaj ब्लॉग पे भी अगर आप हिमाचली लाइफस्टाइल देखना चाहते हो तो जाना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर कोई मैसेज आप करना चाहते हो तो इंस्टाग्राम पे आप मुझे मैसेज कर सकते हो, लिंक इसका नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो बस जी, फिर आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू.